हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम ये earrings बनाएंगे। इसके लिए मैंने ये 40 नंबर का धागा लिया है, सीज़र, 0.55 mm का crochet hook, fabric glue, golden wire, earring base, earring hook, hanging के लिए bead, jump ring, head pin, cutter, plier और स्टार्च। सबसे पहले हम स्मॉल साइज के फ्लावर बनाने के लिए नॉट लगा लेंगे, चेन बनाएंगे। इसमें हमें 20 चेन लेनी है। 1 चेन स्किप करेंगे, सेकंड में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेंगे। इसी तरह से हमें सभी स्टिच में सिंगल सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। 3 चेन लेंगे, पैटर्न को घुमाएंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में 2 ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें पेटल्स बनानी है। ये 3 पेटल्स बनानी है। ये जो छोटी वाली है इस तरह से बनानी है। ये देखिए मैंने बना ली है। नेक्स्ट स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 1 चेन लेंगे, टॉप पर यहाँ पर स्लिप स्टिच ले लेंगे। नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे। ये देखिए इस तरह से पेटल्स बनानी है। इसमें हमें 5 पेटल्स बना लेनी है। ये देखिए मैंने 5 पेटल्स बना ली हैं। धागे को कट कर देंगे। ये हमारा स्मॉल flower है। अब हम ये बिग साइज में बनाएंगे। इसके लिए हम नॉट लगा लेंगे, चेन बनाएंगे। इसके लिए हमें 35 चेन बना लेनी है। फर्स्ट चेन स्किप करेंगे, सेकंड में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया लेंगे। इसी तरह से हमें लास्ट तक सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में 2 ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे। ये देखिए इस तरह से 8 पेटल्स, ये देखिए जिस तरह से इसमें बनाई थी सेम इसी तरह से हमें यहाँ तक बना लेना है इसको। ये देखिए मैंने यहाँ पर टोटल 9 पेटल्स बन गई हैं। अब हम इसके आगे का बनाएंगे। नेक्स्ट स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 1 चेन लेंगे, टॉप पर स्लिप स्टिच लेंगे, सेम स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, 3 चेन लेंगे, सेम स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे। इसी तरह से ये देखिए पेटल बन गई है। इसी तरह से हमें 5 पेटल्स बना लेनी है। ये देखिए 5 पेटल बना ली हैं। धागे को कट कर देंगे। ये हमारा फ्लावर बन गया है। फ्लावर की बैक साइड पे बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक रिंग बना लेना है। चैन बनाएंगे, 5 चेन लेनी है, फर्स्ट चेन स्किप करेंगे, सेकंड में स्लिप स्टिच लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, रिंग में स्लिप स्टिच लेंगे, फिर से हम 5 चेन लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें 5 टाइम इस रिंग में बना लेना है। ये देखिए 5 टाइम बना लिया है। रिंग में स्लिप स्टिच लेंगे, धागे को कट कर देंगे। इस तरह से हमें 2 पीस बना लेने हैं। अब हम लीफ बनाएंगे, नॉट लगा लेंगे, चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8। फर्स्ट चेन स्किप करेंगे, सेकंड में स्लिप स्टिच लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया लेंगे। ये लास्ट चेन है, 1 चेन लेंगे, सेम चेन में हम सिंगल क्रोशिया लेंगे। सेम इसी तरह से अब हमें दूसरी साइड भी बनानी है। यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में स्लिप स्टिच ले लेंगे, 1 चेन लेंगे, फर्स्ट वाले स्टिच में यहाँ पर स्लिप स्टिच ले लेंगे, ये देखिए हमारी लीफ बन गई है। अब हम ये रिंग बनाएंगे, सर्कल बनाने हैं। इसके लिए हम रिंग बना लेंगे। चेन लेंगे 1 2 3, 3 चेन यानी कि 1 डबल क्रोशिया। इसमें हमें टोटल 16 डबल क्रोशिया बनानी है। ये 2 हो गई हैं। इसी तरह से हमें 16 डबल क्रोशिया कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से धागे को खींचकर टाइट करेंगे। थर्ड चेन में यहाँ पर स्लिप स्टिच ले लेंगे। इस तरह से हमें एक सर्कल इतना ही बनाना है, एक थोड़ा बड़ा बनाना है। ये देखिए मैंने छोटा वाला पहले ही बना लिया था, ये बड़ा वाला है। 1 चेन लेंगे, सेम स्टिच में सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में 2 सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में 1 सिंगल क्रोशिया लेंगे, नेक्स्ट स्टिच में 2 सिंगल क्रोशिया लेंगे। इस तरह से हमें एक बार 1 और एक बार 2 सिंगल क्रोशिया लेते हुए पूरे सर्कल को कंप्लीट करना है। फर्स्ट वाले स्टिच में स्लिप स्टिच लेंगे। ये देखिए हमारा सर्कल बन गया है। अब हम लीफ पर स्टार्च लगाएंगे। लीफ की बैक साइड पर हमें स्टार्च लगा लेना है। ग्लू लगाकर आगे की साइड का धागे को इस पर चिपका के कट कर दिया है। अब हम हैंगिंग बनाएंगे। हेड पिन में बीड को ले लेंगे, एक्स्ट्रा वायर को कट कर देंगे। हेड पिन को साइड में इस तरह से मोड़ देंगे। अब इसको इस तरह से रोल करेंगे। ये देखिए हमारी हैंगिंग बन गई है। जंपरिंग लेंगे, जंपरिंग को खोल के उसके अंदर हैंगिंग डालेंगे। बेस में हैंगिंग को लगा लेंगे। एक और जंपरिंग लेंगे, उसमें हम हुक डालेंगे और बेस को हुक से जोड़ देंगे इस तरह से।
अब हमें वायर ले लेनी है। ये देखिए इस तरह से बाहर वाली साइड में ये बड़ा वाला सर्कल है, यहाँ पर हम इसमें वायर डालेंगे। एक सिंगल क्रोशिया एक या दो छोड़ते हुए इस तरह से दूसरा सिरा भी डाल लेंगे। इस तरह से किनारे पे हमें इस सर्कल को फिक्स करना है। वायर को अच्छे से टाइट कर लेंगे। इस तरह से इसी वायर से हम इसको थोड़ी सी दूरी पे यहाँ पर फिर से अच्छे से टाइट कर लेंगे। इससे ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा। वायर को अंदर की साइड में मोड़ लेंगे और एक्स्ट्रा वायर को कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से लगा लेना है। इसी तरह से हमें सेकंड सर्कल भी लगा लेना है। उसे हम नीचे की साइड में इस तरह से लगाएंगे। एक्स्ट्रा वायर को कट कर देंगे। बड़े वाले सर्कल पे हमें लीफ लगानी है। अच्छे से ग्लू लगाकर लीफ को दोनों लीफ लगा लेंगे इस तरह से। फ्लावर के एक्स्ट्रा धागे को कट कर देना है। ये देखिए ये बैक साइड है। बैक साइड अंदर की साइड में इस तरह से करते हुए हमें ग्लू लगा लेना है। पहले थोड़े पर हमें ग्लू लगाना है और इस तरह से फ्लावर को फोल्ड करना है। आगे ग्लू लगा लेंगे। इस तरह से इसको फोल्ड करते जाएंगे। बहुत ही सिंपल है ये। ये देखिए इस तरह से फ्लावर बना लेना है।
बैक साइड पर ये हमने बैक साइड पे लगाने के लिए बनाया था, इस पर हम एक ग्लू लगा लेंगे। फ्लावर की बैक साइड पर इस तरह से लगा लेंगे। सेम इसी तरह से हमें सेकंड फ्लावर भी बना लेना है। सर्कल के सेंटर में भी हमें ग्लू लगाकर इस तरह से फ्लावर को अच्छे से चिपका लेंगे। सेम इसी तरह से हमें सेकंड फ्लावर भी चिपकाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा earring बन गया है। ये देखिए हमारे earring कंप्लीट है।